बेते दो महा से फरार चल रहे लोट के आरोपी को भिलाई नगर थाना पुलिस ने गिरफतार कर लिया है मामले की जानकारी देते हुए थाना प्रफारी मुमतिलाल शुकला ने बताया कि आरोपी मोहन दूबे उर्फ कादिर बेते दो महा पहले लोट की वारदात को अंजाम दे कर परार हो गया था उसके खिलाब पहले भी दरजन भर से जादा मामली थानी में दरजाएं इसे गिरफतार कर लिया गया है ये रुवावानह में एक मोहन दूबे उर्फ कादिर नाम का विक्ति है जो की पुराना प्राधी है उसके खिलाब में जिले में लगभग 10-15 अप्राध पूर उसे तरज है वो 25-26 के आसपास रुवावानह में 2-3 लोगों से मार्पिट किया और दो लोगों से पैसे लूट लिया था और ये अपराध करने के बाद वो घटना इससे फरार हो गया था उसकी बहुत दिनों से तलास की जा रही थी और उसे पूरा राउंड अप किया जा रहा था हमें परसो सुचना मिली कि वो व्यक्ति दुरुग जिले की सीमाओं में प्रवेश किया है और उसे नाकेबंदी करके राउंड अप करके इस प्रकार से लूट के फरार दो मेने से फरारा रोपी को मोहन दुब्य को गिरफ्तार करके नए अग्रिमन्ट पर जिल भेज दिया गया है